तो जो छोटे काम हैं उनमें छोटा पैसा और जी रोज्जत होती हैं और उसे कोई बड़ा आत्मी करता नहीं नहीं उसके बच्चे करते हैं मैं भी राजा तो भी राजा अब कौन बजाएगा बाजा एक कहावत आपने सुनी होगी नाई की बड़ाग में सारे ठाकोर हुक्का कौन भरेगा क्योंकि अगर कहावत है कि ठाकोर अपना हुक्का खुद नहीं भरता जाती विवस्ता जो अभी दो सो तीन से साल में इंटर्लोग हुई है उसके मिसाल पहले नहीं थी तो ठाकोर अपना हुक्का भरेगा नहीं नाई भरेगा नाई ने शादी की सब बराग में ठाकोर लेके चला गया ठाकोर वो हुक्के की वो खास लगी अब भरे कौन उसे तो नाई भरेगा तो जो दूला है वो ही भरेगा दूला भर नहीं सकता क्योंकि वो तो दूला है, आज तो वो कुछ काम करेगा नहीं अगर दफ्तर में सभी अफसर हैं तो फिर दफ्तर में जाड़ो कुन लगाएगा दफ्तर साफ कुन करेगा, टेबल कुन साफ करेगा अगर घर में सभी पड़ी लिखी महिला हैं, मेंसाव हैं तो उनके बतन कौन साफ करेगा उनका घर पर पूछा कौन लगाएगा उनके जो गंदिगीया हैं उसे कौन साफ करेगा अगर स्कूल में सभी बच्चे पढ़ने के लिए आते हैं तो स्कूल साफ कौन करेगा मतलब अगर सारे लोग राजा हो गए या राणी होगे या सब पढ़ लिखी होगे या सारे लोग जानकार होगे तो फिर ये काम कौन करेगा ये असली बात है इस बात को आप इसलिए समझे क्योंकि बच्च्पन से दिमाग में डाला जाता है कि कोई काम छोटा बड़ा नहीं होता सारे काम बड़े होते हैं सारे काम अच्छे होते हैं मगर आप अगर ध्यान दोगे तो जो छोटे काम है उनमें छोटा पैसा और जी रुज़्जत होती है और उसे कोई बड़ा आत्मी करता नहीं नहीं उसके बच्चे करते हैं कभी नहीं देखा होगा आपने आप अगर ध्यान दोगे तो रिक्से चलाने वाला खेतों में मज़ूरी करने वाला सबतों में मज़ूरी करने वाला जो ये कूड़ा बिनने वाला है या जो उस कूड़ा उठाने वाला है जो टट्टियों में उसके काम करते हैं जानोरों उठाने वाले हैं ये सारे काम जो करते हैं इनमें कोई बड़ा आदम नीग लेगा जितने भी आप अगर धान दोगे कि धरनेक परजसन होते हैं या जो रेलिया निकलती है या जो भी कोई जो बड़ा आदमी उसमें करता हुआ नहीं नहीं लेगा बड़े आदमी कहां मिलेंगे आपको कोड में, काचेरी में डॉक्टर, इंजिनियर, जहाजों में बैटे हुए रेल के फर्स क्लास में बैटे हुए बड़े-बड़े मॉल में घूंगते हुए बड़े-बड़े कंपनियों के मालिक बड़े-बड़े धरों में रहते हुए बड़े-बड़े कोटियों में रहते हुए एक देश से दूसरे देश आते हुए जाते हुए पिच्चरों में हीरो और हीरोन को आप देखोगे वही बड़े लोग है या जो पैसा कमाते हैं डायक्टर वो लोग है या जो नेतागरी करते हैं वो बड़े लोग है या या जो टीवी अकवार चलाते हैं या उसमें आते हैं वो बड़े लोग है या जो बड़े लोग हैं वो बड़े अफसर हैं या बड़े बड़े जो पैसे वाले छोटे नहीं देखो गया ये जो छोटे लोग हैं जो सहर के कौने पर रहते हैं गाओं के कौने पर रहते हैं जो गंदे गंदे काम करते हैं वो बड़े नहीं बनते इसलिए कोई अगर आपको ये कहता है कि काम छोटा बड़ा नहीं होता ह कि कहीं अगर इसको ये पता चल गया कि काम छोटे और बड़े होते हैं तो फिर ये काम करेगा नहीं और जब ये छोटा काम नहीं करेगा तो फिर छोटा काम करेगा कौन क्योंकि जो बड़ा है अगर वो छोटा काम करेगा तो बरावर में आ जाएगा फिर तो छोटे बड़े का जो उँच नीज का भीद है वो खत्म हो जाएगा पैसे की बरावरी हो जाएगी क्योंकि कोई आदमी चेयर कुरसी पेट के 50.000 तरना लेता है और कोई आदमी जो उचर को टेबल को साफ करता है पांसर जियर पंच जार के तरना लेता है तो तस सूने कांथर पढ़ जाता है तो इसलिए दिमाग है बार बार कोई काम छोटा बड़ा नहीं है सब इसवर के काम है सब इसवर के काम है तो इसवर ही कर ले फिर लोगों को करने की जरूत क्या है और काम अगर छोटा बड़ा नहीं है तो टन भाई टन होना चाहिए कि भाई चार दिन तो इसको छोटे काम को कर लो चार दिन हम कर लेते हैं कि छोटा बड़ा तो है नहीं, तो फिर चार चार दिन के रहें अंतर कर ले लेते हैं, और अब तो कोई अंतर है भी नहीं, क्योंकि पढ़े लेखे लोगों की संख्या जाता है, हाला कि कम करने की कोशिस की जा रही है, मगर काभी लोग बहुत जाता हैं, जो पढ़ लिग होते हैं, और ऐसा पैक्टिकल में, रूटीन में, जीमन में होता नहीं है, मिलता नहीं है, एक व्यक्ति जो जिसके दिमाग में ये बाट डाली है, कि तुम छोटे काम नहीं करोगे, वो नहीं करता है, मगर दूसरों को हमेसा कहता है, काम छोटा बड़ा नहीं होता, भाई अब वो जमाना नहीं है अब जमाना है कि करम कर और फल पहले ले लो आप कोगि अगर आप फल नहीं लोगे तो फिर आपको कोई सड़ागोः फल हाथ में थमा जाएगा और आप देखते रह जाओगे करम आप कर चुके हो तो फिर उससे कुछ कह भी नहीं सकते दरसल जो दुनिया में सबसे बड़ा जगड़ा है वो इस बात का है कि हर आदमी ये चाहता है कि वो ऐसा काम करे जिसमें मेनद कम हो और पैसा जादा हो साफ हो सुद्र हो और इज़त वाला काम हो गंदे काम को कोई नहीं करना चाहता इसलिए युलोप के जो देस हैं वो लेवर मनाते हैं भारत से, पाकिस्तान से, बंगलादैस से, अफ़परेस्तान से, ठाईलین्ड से, मैनमार से, इन देसों से यानि एशिया के पुर्वी एशिया की जो देश हैं वो फिलिपिन्स वगरा जो देश हैं वो वहां labor group में जाते हैं पहले वो afrikans को बलाते थे अब afrikans ने वहां इन गंदे काम वो करने से मना कर दिया तो यहां से labor जाती है और उसको कुछ वो पैसा उसके मुझे फैंकते हैं डॉलर या पॉंड और वो वहां मजे मजे से उनकी वो गंदे काम करता है भारत में भी अगर सारे लोग पढ़ जाएंगे दिलिख जाएंगे जैसे मानलो पूरे देश के लिए 27 लाख डॉक्टर चाहिए अब 27 लाख डॉक्टर अगर सभी लोगों के बन गए तो बागी जो लोग हैं वो कमपाड़ बनेंगे या नर्स बनेंगे तो हर आपी चाहता है कि हम डॉक्टर बने हम कमपाड़ और जो बोट़ वो है वो क्यों बने क्योंकि डॉक्टर का ज्यादा मज्जा है डॉक्टर को पैसे भी जाना मिलते हैं बड़िया रूम, बड़िया घर मिलता है तो हर बच्चा ये चाहता है हर मापा भी चाहता है कि उसका बच्चा डॉक्टर बने तो यानि कि काम बड़ा हो गया यानि हर आदमी चाहता है कि ये जो काम है बड़े वाला दुगने अगर बच्चे हैं तो 27 लाग तो डॉक्टर बन जाएंगे मगर बाकी जो 27 लाग हैं वो तो छोटा काम करेंगे और वो करना चाहेते नहीं इसी बात का जगड़ा है इसी लिए ये जगड़ा बरावर चलता आ रहा है पूरी दुनिया के अंदर कि अच्छा काम कौन करेगा और कोई बुरा काम करते हो तो उसको चोड़ो आप और अच्छा काम करोगे तो उसका रिट अच्छा आएगा ये दुनिया का नियम है आगे बढ़ने का धन्मयवद तंगं सरेन गच्छाम। तंगं सरेन गच्छाम। तंगं सरेन गच्छाम। तंगं सरेन गच्छाम। तूतियम पी गुतं सनं गच्छामी तूतियम पी धम्ममर्सेन गच्छामी